रामगढ़ के वासियों, कर देखो अपने अपने घरों से, यही जियाले आए थे तुम्हें गब्बर सिंह से बचाने के लिए।
ಹೇಮಮಾಲಿನಿ ಡ್ಯಾನ್ಸು ಮತ್ತು ಮಂದಿರು ಟ್ಯಾಂಕು ಇದು ಎಲ್ಲ ಇಲ್ಲೇ ಕುದುರೆ ಓಡಿಸ್ಕೊ ಬರೋದು ಟ್ರೈನು ರಾಮನಗರ ರಾಮ್ಗಢ
हाँ हाँ, इधर कौन सा सीन सीन शूटिंग?
ಸೀನು ಅದು ಕುದುರೆ ಓಡಿಸ್ಕೊ ಬಂದಾನಲ್ಲ.
हाँ, ये पूरा गांव sholay मूवी वाला देख सकते हैं। ये पहाड़ियों के बीच में घिरा हुआ चारों तरफ से। मैच हो जाएगी ये पहाड़ी, उसी तरीके से मैच हो जाएगी। इधर थोड़ी पहाड़ी ये दिख रही है, मैच हो जाएगी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो के साथ में। अभी मैं पहुंचा हूं कर्नाटक राज्य के बेंगलुरु शहर से लगभग लगभग 40 किलोमीटर दूर रामनगर में। दोस्तों 1975 के अंदर एक फिल्म आई थी sholay. इसमें स्टार कास्टिंग की बात करें dharmendra, अमिताभ बच्चन, हेमा मालिनी जी थे और संजीव कुमार भी थे जो ठाकुर के रोल में थे। आपको इस फिल्म से जुड़ी एक इंटरेस्टिंग बात बता देते हैं। इस फिल्म में गब्बर था, अमजद खान जी थे, उन्होंने पहले शॉट के लिए 20 रीटेक लिए थे। ये पहला फैक्ट। दूसरा फैक्ट आपको बता देते हैं, जो हेमा मालिनी थी, जो ठाकुर का रोल जिन्होंने निभाया था संजीव कुमार ने, उन्होंने कुछ दिन पहले हेमा मालिनी को प्रपोज किया था। sholay shooting से महीने दो महीने पहले जब sholay, sholay की शूटिंग चालू नहीं हुई थी, प्रपोज किया था। फिल्म के अंदर मेन किरदार ठाकुर और गब्बर का था, तो dharmendra जी नहीं चाहते थे कि उन्हें वीरू का रोल करना पड़े, लेकिन क्या था उधर हेमा मालिनी थी तो उन्हें उन्होंने सोचा कि चलो हेमा मालिनी के साथ में रोमांस करने को मिल जाएगा, तो इस वजह से dharmendra जी ने हाँ कर दी थी इस फिल्म के लिए। तो ये दो फैक्ट थे जो मैंने आपको इंटरनेट के थ्रू जो मुझे जानकारी मिली उसके थ्रू आपको बताया। अभी हम हैं रामनगरम में और रामगढ़, लेकिन आपको बता देते हैं ये रामगढ़ नहीं है, इसका नाम रमेश सिप्पी जी ने रखा था रामगढ़। उन्होंने ही पूरा सेटअप बनाया था, पूरा सेटअप बसाया था यहाँ पे रामगढ़ के नाम से। आप अगर आएंगे तो आपको रामनगरम आना होगा और ये है रामगढ़। पूरा sholay का गांव बनाया गया था, पूरा इधर ही शूटिंग हुआ था, इधर पहाड़ों के बीच में सारे नज़ारा दिखाई देते हैं। इस वीडियो के अंदर हम दिखाएंगे वो गाँव, मस्जिद और भी जो सीन फिल्माए जाते हैं, पुल वगैरह जिसपे dharmendra घोड़ा दौड़ाते हैं, वो पुल का नज़ारा, सारा कुछ इसी वीडियो के अंदर दिखाएंगे। दोस्तों चैनल पे नए चैनल को जो सब्सक्राइब कर लें, इंस्टाग्राम पे नहीं फॉलो किया इंस्टाग्राम पे ही फॉलो कर लें। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हो यही है पूरा गांव sholay मूवी वाला, देख सकते हैं ये पहाड़ियों के बीच में घिरा हुआ चारों तरफ से। तो यहीं पे sholay मूवी का सेट बनाया गया था। अभी क्या हुआ, जब रमेश सिप्पी जी ने फिल्म बनाई थी तो यहाँ पे कुछ नहीं था, उन्होंने पूरा डेकोरेट किया था, यहाँ पे पूरा गांव बसाया था इस जगह पे। अभी क्या हुआ है, यहाँ पे ऑटोमेटिक मतलब आ, मौके की दस्तूर को समझते हुए यहाँ पे एक गांव बस गया है। तो दोस्तों देख सकते हो यही था पूरा गांव sholay मूवी के अंदर जो दिखाया गया है। और अभी यहाँ पे घर नए बन गए हैं, कुछ तब नहीं होते थे, और यहीं पे फिल्म आई गई थी sholay मूवी। तो दोस्तों अभी हम आपको यहाँ पे दिखाएंगे स्क्रीनशॉट के जरिए ठाकुर का घर कहाँ पे था, मस्जिद कहाँ पे थी, और जो भी सीन फिल्माए गए थे इस गांव के अंदर वो हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। तो अभी हम गांव के अंदर आ चुके हैं, देख सकते हैं इधर से हम लोग आए थे और जस्ट यहाँ पे एक स्कूल है, देख सकते हैं। और इस पर यहाँ की भाषा में लिखा हुआ है कन्नड़ भाषा में, हाँ कन्नड़ ही भाषा में लिखा हुआ है और तो मुझे मुझे उतना कुछ पता नहीं कन्नड़ भाषा के बारे में। तो यहीं पे पूरा गांव बसाया गया था। तो चलिए दोस्तों स्क्रीनशॉट के जरिए से आपको समझाते हैं यहाँ का नज़ारा और किस किस तरीके से सीन यहाँ पे फिल्माए गए थे sholay movie के अंदर। मस्जिद वाला सीन रहता है sholay movie के अंदर, वो यहीं पे बनाई गई थी। आप देख सकते हैं यहाँ का नज़ारा दिखाई देता है। तो दोस्तों अभी क्या है, ज़रूरत के हिसाब से सारा कुछ चेंज हो गया। यहाँ पे देखो दोस्तों गाँव बना दिया गया है, यहाँ पे गाँव है, यहीं पे बसाया गया था, रमेश सिप्पी जी ने बसाया था रामगढ़। और अभी भी यहाँ पे घर के मतलब घर बना लिए लोगों ने, यहाँ पे रहने लगे हैं। तो मैं यहाँ पे जब वो Basanti खड़ी रहती हैं, हेमा मालिनी जी खड़ी रहते हैं, तो स्क्रीनशॉट में एक चीज़ मैच कर लेना, यहाँ पे मस्जिद होती है, इस जगह पे मस्जिद होती है, इस जगह पे। और स्क्रीनशॉट में आपको मैच करा देते हैं, यहाँ का नज़ारा देख लो, ये वाला पत्थर स्क्रीनशॉट में उसी तरीके से मैच कर सकते हैं। और ये चीज़ आप स्क्रीनशॉट में मैच कर सकते हैं, ये वाला पहाड़ और ये वाला छोटा सा पहाड़ आप स्क्रीनशॉट में मैच कर सकते हैं। तो यहीं पे बनाई गई थी वो sholay फ़िल्म के अंदर मस्जिद। तो एक चीज़ आपको बता देते हैं, और ठाकुर साहब का घर जो था वो इस साइड पे बनाया गया था, इस पहाड़ी पे, तो वो भी हम इसी वीडियो के अंदर दिखाएंगे। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं इधर का नज़ारा, आप स्क्रीनशॉट में मैच कर सकते हैं इस चीज़ को, ये वाली जगह, ये वाली वैसे ही आज भी पत्थर रखी हुई है। और ये चीज़ स्क्रीनशॉट में आप परफेक्ट मिला सकते हैं। और अभी इधर चलेंगे, इस साइड में है गांव, और यहीं पे बसाया गया था पूरा रामगढ़ sholay movie के अंदर। और यहाँ पे भी बहुत सारे लोग गांव वाले हैं, क्योंकि गांव बना दिया गया है, यहाँ के लोगों को पता भी होगा कि यहाँ पे sholay बनी थी। लेकिन दोस्तों कुछ भी कहो, काफ़ी बेहद ही खूबसूरत गांव है ये, छोटा सा है, लेकिन यहीं पे वो सीन फिल्माए जाते थे। पूरा सीन इधर ही से लिए गए क्योंकि यहीं पे पूरा नज़ारा दिखाई दिया गया है। और देख सकते हैं दोस्तों, और इस साइड पे है शायद वो ठाकुर साहब का घर। जब बोलते हैं ठाकुर साहब डाकू आ गए डाकू, ऐसे करके सीन आता है। और मस्जिद वाला सीन जो है यहीं से लिया गया है परफेक्ट, इस जगह से, इस जगह पे कहीं पे मस्जिद बनाई थी। तो sholay movie के अंदर हेमा मालिनी जब मस्जिद की तरफ से उतरती हुई आती हैं तो स्क्रीनशॉट में आपको मैच करा देते हैं परफेक्ट। ये वाली चीज़ आप स्क्रीनशॉट में मैच कर लो, ये वाला, ये चीज़ देखना दोस्तों स्क्रीनशॉट में, ये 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 चीज़ स्क्रीनशॉट में मैच हो जाएगी। तो इधर ही वो छप्पर जैसा रखा रखा रहता है स्क्रीनशॉट में, आप देख लेना। तो यहीं से वो नज़ारा लिया जाता है, आप परफेक्ट मैच कर सकते हैं। कुछ दिख नहीं रहा है यहाँ से, देख रहे हो, ये नज़ारा ऐसे होता है स्क्रीनशॉट में परफेक्ट। आप अभी भी उसी तरीके से मैच मैच कर सकते हैं। यहीं पे बसाया गया था sholay फ़िल्म का गांव, पूरा गांव का नज़ारा देख सकते हैं। मैंने स्क्रीनशॉट में आपको परफेक्ट मैच कराई है दोस्तों ये लोकेशन, ये वाला सीन, ये देखो दोस्तों इस तरीके से दिखाई देता है।
यही था पूरा गांव यार, अभी तक समझ नहीं पाए थे हम लोग, और अभी हम लोग स्क्रीनशॉट के जरिए से समझ रहे हैं धीरे धीरे। यहाँ पे हल्का सा पहाड़ दिख रहा है यहाँ पे इस जगह पे ये वाला। तो अहमद जी निकल के आते हैं तो उनसे कहते हैं कैसी हो दीदी, और मतलब हेमा मालिनी से कहते हैं कैसी हो दीदी, ऐसे करके वो सीन आता है यहाँ से। तो मैं स्क्रीनशॉट लगा दूंगा, मैच कर लेना। तो इसी साइड में मस्जिद का सीन फिल्माया था sholay वालों ने। और ये पहाड़ देख सकते हैं, ये वाला पहाड़ और ये वाला पहाड़ आपको स्क्रीनशॉट में परफेक्ट मैच हो जाएगा, क्योंकि अभी यहाँ पे बहुत ज़्यादा झाड़ वगैरह उगा है तो इस वजह से मैच नहीं होगा। देख सकते हैं आप स्क्रीनशॉट में मिला लेना, यहीं का सीन रहता है। और आपको मैच करने के लिए ये देख रहे हो दोस्तों, ये, ये जो पानी का बहाव के बने ना पहाड़ के ऊपर, ये भी स्क्रीनशॉट में वैसे ही दिख रहा है। और अभी ये अगर यहाँ पे झाड़ वगैरह नहीं रहते तो आपको सीन परफेक्ट यहाँ पे देखने को मिल जाता। तो बताइए यहाँ पे sholay बनी थी, sholay कौन सा सीन लिया गया था यहाँ पे?
Sholay ಓನು ಎಪ್ಪತ್ನಾಲ್ಕು ಡೇಟ್ ಆಫ್ ಬರ್ತದ್ದು ಆವಾಗ ಹಿಡ್ದಿರೋದು.
हाँ,
ಅವಾಗ ಇದೆಲ್ಲ ಊರು.
इधर कौन सा सीन बता रहे थे अभी हेमा मालिनी का?
ಇದು ರಾಮದೇವ್ರ ಬೆಟ್ಟ, ರಾಮ್ಗಾಡ್.
रामगढ़। हेमा मालिनी का कौन सा सीन था?
ಎಮ್ ಎಮ್ ಅಲ್ಲಿ ಡ್ಯಾನ್ಸು ಮತ್ತು ಮಂದಿರು, ಟ್ಯಾಂಕು, ಇದು ಎಲ್ಲ ಇಲ್ಲೇ.
हाँ
ಕುದುರೆ ಓಡಿಸ್ಕೊ ಬರೋದು, ಟ್ರೈನು ರಾಮನಗರ, ಅವೆಲ್ಲ ಇಲ್ಲೇನೆ.
हाँ, अच्छा, इधर ठाकुर का घर कहाँ पे था?
ಠಾಕೂರು ಆ ಕಡೆ ಬ ಮಂದಿರ್, ಆ, ಮಂದಿರ, ಆ ಬಸವಣ್ಣ, ಬಸವಣ್ಣನ ಶಿವಂದು ದೇವಸ್ಥಾನ, ಆ ಮಂದಿರ ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಹೊಡೆದ ಡಮಲಸನೆ ಆಗೋಯ್ತು.
मंदिर, मंदिर है अभी? अच्छा, हिंदी, हिंदी, हिंदी नहीं।
ಹಿಂದಿನೇ ಹಿಂದಿನೇ
ठाकुर का और ठाकुर का घर इधर था।
ಆ ಇದಾರೆ. ಏ ಕುದುರೆ ಓಡಿಸ್ಕೊ ಬರೋದೆಲ್ಲ ಇದೇ ಜಾಗನೇ.
हाँ, इधर कौन सा सीन था? इधर, हाँ, इधर कौन सा सीन, सीन शूटिंग?
ಇದಾರೆ ರಾಮ್ಗಾರ್ಡ್ ಸೀನು.
हाँ,
ಅದು ಕುದುರೆ ಓಡಿಸ್ಕೊ ಬಂದಾನಲ್ಲ,
घोड़
घोड़े से।
ಹಾಂ ಗೋಡೆ,
घोड़े के ऊपर
हाँ
ಹಾಂ ಬಸಲೆ ಬಸಾನಿ ಇದು ಬಿಡು ಅಂದ್ಬಿಟ್ಟು
Basanti भागती है।
हाँ,
ಕುದುರೆ ಓಡಿಸ್ಕೊ ಬರೋದು ಇದು ಇದೇ ರಸ್ತೆ.
हाँ तो इस रास्ते से यूं आती है, यूं से यूं जाती
ಆ
इस, इस रास्ते से जाती, इधर को गांव को
है।
ಏ ಮಂದಿರ ಏ
जाती है।
अच्छा, इधर गांव को जाती है।
हाँ, ये वाला, ये यही था, इधर ही sholay शूट हुई थी।
ಹೌದು. ಹಾಂ sholay ಇದೆ, ಫುಲ್ಲೆಲ್ಲ ಇಲ್ಲೇ ಇದೆ ಜಾಗನೇ.
पूरी शूटिंग।
अच्छा, गांव, इस गांव में, गांव में कितने लोग हैं?
ಹಾಂ ಫುಲ್ಲು
इस गांव में कितने लोग होंगे लगभग?
पॉपुलेशन पॉपुलेशन
ಪಾಪ್ಯುಲೇಷನ್ ಪೂರ್ತಿ ಎಲ್ಲ ಊರು, ಅವರೆಲ್ಲ ಊರು ಬೆಂಗ್ಳೂರಿಗೆ ಹೋಗೋರು ಬರೋರು ಅಷ್ಟೇ ಇಲ್ಲಿ.
अच्छा, तो अंकल की मुझे कुछ बात समझ में नहीं आ रही है।
अच्छा।
अगर आप तेलुगु, आप कन्नड़ अगर जान रहे हैं तो कन्नड़ा जान रहे हैं तो आपको जरूर बातें समझ में आ जाएगी।
ಕನ್ನಡ ಕನ್ನಡ ಅಷ್ಟೇ.
इनकी बात करें तो यहाँ से कुछ इस तरीके से आता है, क्योंकि मैं अभी दूर पे आ गया था, वहाँ से कुछ बन नहीं रहा था। तो दोस्तों यहाँ पे अमिताभ बच्चन जी खड़े रहते हैं जब कालिया आता है वो नाच गल्ला लेने के लिए, जब मतलब कि हफ्ता लेने के लिए डाकू लोग आते थे, तब वो अमिताभ बच्चन जी यहाँ से गोली चलाते हैं इस पहाड़ पे, इस पत्थर पे कहीं पे खड़े होके। तो इसका नज़ारा दिखाई देता है, ये वाला, ये वाला, क्योंकि रामगढ़ यहीं पे बसाया गया था तो बार बार इसी पहाड़ी का सीन आता है। जब कालिया उधर खड़ा रहता है तो इसका सीन दिखाई देता है, वो भी स्क्रीनशॉट में मैच कर लेना। तो यहीं से सीन आता है, देख लेना दोस्तों। इस पहाड़ का नज़ारा कई बार उस फिल्म के अंदर दिखाई दिया गया है। तो अमिताभ बच्चन जी यहाँ पे गोली चलाते हैं, मार देते हैं कालिया और उसके जो साथी रहते हैं भाग जाते हैं। ठाकुर साहब बोलते हैं कि जाओ गब्बर से जाके कह दो मैंने पागल कुत्तों को रोटी डालना बंद कर दिया। कुछ इस प्रकार का सीन रहता है यहाँ से। दोस्तों देख पा रहे हो इसी पहाड़ी पे होता है ठाकुर जी का घर, जिस पहाड़ी पे मैं खड़ा हुआ हूँ। और आपको स्क्रीनशॉट में एक चीज़ आपको यहीं से मैच कराने की कोशिश करता हूँ। इस जगह पे था, इस जगह पे, और जब अमिताभ बच्चन की लास्ट के सीन में मौत हो जाती है, तो मर जाते हैं, तो dharmendra जी गुस्सा होकर एकदम से निकलते हैं घोड़े से सवार होकर। तो आप स्क्रीनशॉट में पीछे के पहाड़ मैच कर सकते हैं उसी तरीके से। देख सकते हैं दोस्तों, मैंने स्क्रीनशॉट लगा दिया है। इधर से dharmendra जी आते रहते हैं घोड़े से, इस साइड से कहीं से सीन लिया गया वो नीचे से। तो मैं हाइट से इसलिए दिखा रहा हूँ कि पेड़ पौधे बहुत ज़्यादा हैं, तो इस वजह से वो पहाड़ दिख नहीं रहते। तो आप स्क्रीनशॉट में परफेक्ट मैच कर सकते हो इस जगह को, देख सकते हैं दोस्तों। यहीं से सीन लिया गया था sholay मूवी के अंदर। परफेक्ट पीछे की पहाड़ियाँ मैच हो रही हैं दोस्तों, देख सकते हो। इधर ही से dharmendra जी अपना बदला लेने के लिए दोस्त का जाते हैं, तो अमिताभ बच्चन की डेथ हो जाती है इसी जगह पे। तो ये लास्ट का सीन रहता है। मैंने स्क्रीनशॉट लगा दिया दोस्तों, मैच कर लेना। तो यहीं पे बसाया गया था रामगढ़ sholay मूवी के अंदर। अभी हम ऊंची वही पहाड़ी पे आ चुके हैं जहाँ पर ठाकुर साहब का घर हुआ करता था। गांव की जो हाइट थी वो नीचे में हुआ करती थी। जब डाकू आते थे तो रामू काका वो चिल्ला के कहते थे, ठाकुर साहब डाकू आ गए, गब्बर आ गए। तो यही वो हिल्स है जहाँ से sholay फिल्माई गई थी। यहीं पे पूरा गांव यहीं पे बसाया गया था। देख सकते हैं यहीं से सारे सीन फिल्माए जाते थे पहाड़ों की चारों तरफ से। पेड़ पौधों की वजह से कुछ सीन दिख भी रहे हैं, कुछ मैच भी हो रहे हैं, कुछ मैच भी नहीं हो रहे हैं। तो यही था पूरा गांव रामगढ़, देख सकते हैं। इतनी हाइट पे इसलिए आए हैं कि हमें हर नज़ारा परफेक्ट दिखाना है, क्योंकि नीचे से कुछ समझ में नहीं आ रहा था कहाँ से उन्होंने कैमरा जो एंगल ना हर जगह जगह से पहाड़ पे रख रख के जगह जगह से किया, क्योंकि फिल्म को बनने में ना दो तीन साल लग गए थे, ढाई साल से ऊपर ही लग गया था। तो दोस्तों यहीं पे पुल का नज़ारा दिखाई देता है। अभी मैच करने के लिए आपको बता देते हैं तो क्या मैच होगा। इस स्क्रीनशॉट में आप ऐसे एक बार ये आउट करते हैं जो दोस्तों देख सकते हो। एक मिनट, ये देख लो दोस्तों, ये स्क्रीनशॉट में आपको मैच हो जाएगा। ये वाली पहाड़ी मैच हो जाएगी, ये पहाड़ी उसी तरीके से मैच हो जाएगी, इधर थोड़ी पहाड़ी ये दिख रही है, ये मैच हो जाएगी। ऐसे करके नज़ारा, ये सारी पहाड़ी मैच हो जाएगी। और यहीं पे बनाया गया था पुल इस जगह पे, क्योंकि नीचे से उतना हमें समझा नहीं पाएंगे, उतना क्लियर नहीं समझा पाएंगे, तो इसी पहाड़ी का नज़ारा दिखाई देता है। ये देख लो दोस्तों, ये ऐसे करके बनाया गया था पुल। इधर से dharmendra पाजी दौड़ते हुए आया करते हैं घोड़े पे। तो मैंने स्क्रीनशॉट लगा दिया, आप दोस्तों मैच कर लेना। इस तरीके का नज़ारा दिखाई देता है। दोस्तों अभी उसी पहाड़ी पे जहाँ पे ठाकुर का घर रहता था, और आज इतना ज़्यादा थक गए, सर में दर्द भी हो रहा है। दोस्तों एक बार ही हम आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर बसाया गया था रमेश सिप्पी द्वारा ये पूरा गांव, और यहाँ पे ही था ठाकुर साहब का घर। दोस्तों इस गांव के बारे में मैंने आपको दिखाया, और ये पूरा गांव सेटअप तैयार किया गया था, और इन पहाड़ों का नज़ारा भी आप मैच कर सकते हो उसी तरीके से, क्योंकि अभी यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें बदल चुकी हैं ज़रूरत के हिसाब से, और लेकिन जो पूरा सेटअप था पुल वाला, dharmendra और जो अमिताभ बच्चन का सारा सीन यहीं पे सारा फिल्माया जाता था। मस्जिद वगैरह भी सारा सीन मतलब टोटली यहीं पे बनाया गया था, क्योंकि इन पहाड़ों का नज़ारा, इन पहाड़ों का नज़ारा, यही सब नज़ारा शोले sholay फ़िल्म के अंदर आपको देखने को मिलता होगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरा सेटअप अब नहीं है, यहाँ पे सब गांव वाले रह रहे हैं। और मैंने इस वीडियो के अंदर आपको दिखाया गांव और जो मैंने परफेक्ट सीन थे वो भी दिखाए। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। चैनल पर नए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं किसी अगली नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक हमारा प्यार भरा नमस्कार, वंदे मातरम, जय हिंद।